जब तक अतीक एहमेद जिंदा था, राजनीतिक तौर पर भारतिय जनता पार्टी के काम आता रहा और अब जब की मर गया है तो मौत के बाद भी अफवाबाज मीडिया के जरीए वो भारतिय जनता पार्टी का राजनीतिक प्रोपागांडा पूरा कर रहा है। कैसे मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों एक एक करके सबसे पहले दोस्तों मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ साल 2018 जब फूलपुर में उपचुनाव हुए थे तो Zee News उस वक्त क्या कह रहा था दोस्तों मैं आपको पढ़की सुनाना चाहता हूँ साल 2018 फूलपुर लोकसभा उपचुनाव अतीक एहमद के मैदान में उतरने से समाजवादी पार्टी को चुनौती भारतिये जनता पार्टी का फाइदा मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों कि 2018 में भी अतीक एहमद जेल में बंद था मगर इस व्यक्ती ने जेल से चुनाव समाजवादी पार्टी के कटेंगे तो फाइदा किसको होगा हाला कि प्रॉप्यांडा काम नहीं आया वो बात अलग है मगर मैं जो आपको बतलाने का प्रयास कर रहा हूँ वो सिर्फ ये कि हर बार चाहे फूलपूर हो चाहे इलाबाद हो जिसे प्रयाग राज कहते हैं इन अतीक एहमद ने राजनीतिक तोर पर भारती जहां था पार्टी की मदद की थी दूसरी मिसाल मैं आपको देता हूँ दोस्तों साल 2008 ये वो दौर है दोस्तों जब वामपन्थी दलों ने कॉंग्रिस सरकार से समर्थन वापसी कर ली थी क्यों क्योंकि वो इंडो यूएस न जनता पार्टी भी दे रही थी क्योंकि बीजेपी भी चाहती थी कि मनमोहन सिंग सरकार गिर जाए समाजवादी पार्टी सामने आती है और कहती है कि हम मनमोहन सिंग सरकार का साथ देंगे उस वक्त समाजवादी पार्टी में सांसद अतीक एहमद थे मगर अतीक एहमद जे अनुमती मिलती है जेल से उन्हें फरलो पर रिहा किया जाता है और वो वोट देते हैं अब आप कहेंगे कि क्या उन्होंने वोट कॉंग्रिस के पक्ष में दिया था नहीं सहाब समाजवादी पार्टी का फर्मान था विप जारी था बावजूद इसके अतीक एहमद में यू सरकार गिर जाए हाथ कंगन को आरसी किया दोस्तों आपके सामने दो प्रमान मैं आपके सामने लोग सभा से वो दिस्टावेश चिमल फेश कर रहा हूं उन लोगों के नाम जिनों ने UPA सरकार यानि कॉंग्रिस सरकार के खिलाब वोट किया था वो कौन कौन है आपके स्क्रीन्स पर श्री अब्दुल्ला कुट्टी बासुदेव आचार्या प्रसन्या आचार्या योगी आदितिनात आनंद राव विठोबा अब्दुल एल के आडवानी और इस नाम को देखिए अतीक एहमद अतीक एहमद ने समाजवादी पार्टी के विप की अंदेखी करते हुए उस वक्त UPA सरकार के खिलाब वोट किया था और नतीजा क्या हुआ था दोस्तों समाजवादी पार्टी ने क्रोस वोटिंग के चलते इस अविश्वास प्रस्ताफ के दौरान क्रोस वोटिंग के चलते छे लोगों को पार्टी से निश्कासित कर दिया था और वो छे लोग कौन कौन है मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ वो छे लोग थे अतीक एहमद और अफजाल अंसारी राज कुमार बुधोलिया जै प्रकाश रावत एस्पी सिंग बगेल और मुनवर हसन इन छे लोगों को समाजवादी पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखला दिया था क्योंकि इन लोगों ने कांग्रेस के खिला वोट दिया था जबकि समाजवादी पार्टी ने बाकाइदा विप जारी किया था इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों कि जब तक अतीक एहमद जिन्दा था वो भारती जनता पार्टी की किसी न किसी तरीके से मदद करता रहा उसकी राजनीती से विबक्ष को कभी फाइदा नहीं हुआ उसकी राजनीती से अधिकतर फाइदा भारती जनता पार्टी को हुआ और अब उसकी मौत के बाद मीडिया के सरी एक बार फिर भारती जनता पार्टी की मदद हो रही है मैं आप एक सवाल पुछना चाहता हूँ सत्पाल मलक को लेकर میडिया में बलाक आउट दरसल क्यूं है मीडिया अनरगल खबरे क्यों चला रहा है जिसके ठेरों मिसाले है मैं आप से एक सवाल पुछना चाहता हूँ अफवाबाज गोदी मीडिया लगातार जूटी खबरें दिखा रहा है अतीक एहमत को लेकर भड़काओ खबरें दिखा रहा है अतीक एहमत को लेकर सरकार को इस पर कारवाई करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों वो कायर मीडिया जिसकी हमत नहीं होती है सत्थिपाल मलिक के दावो पर चर्चा करने के लिए वो किस तरह का कचरा चला रहा है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मसलन पापा की ये परी क्या कह रही है आपके स्क्रीन्स पर अतीक की हत्या के बात रात भर करवटे बदलता रहा मुखतार पापा की स्परी से मैं पूछना चाहता हूँ करपया बतलाने का कश्ट करें कि जब से सत्थिपाल मलिक ने करन थापर और प्रशान टेंडन को इंट्रव्यू दिया है जिसमें उन्होंने ये दावा किया है कि जब पुल्वामा का हमला हुआ था तो उससे पहले सियार पिएफ केंडर सरकार से हवाई जहाज मोहिया कराने की अपील करते रहे थे मगर उनकी इस अपील को ग्रे मंतराले ने खारिच कर दिया था और जब इस बात की चर्चा पूर्व राजपाल सत्तपाल मलिक ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी से की थी तो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने क्या कहा था कि चुप रही है अजीर डोबाल ने क्या कहा था चुप रही है तो मैं पूछना चाहता हूँ यहां कौन करवट बदल रहा था बात वानी रुकी जेनरल शंकर रॉय चौधरी ने भी सत्वाल मलिक के हां में हां मिलाते हुए ये बात कही इस खबर को भी मीडिया ने पूरी तरह से नजर अंदास कर दिया पूरी तरह से ब्लाक आउट कर दिया मैं इन गुल्लू और कालू और पापा की इन परियों से पूछना चाहता हूं कि रात भर तुम कितनी करवटे बलते हो क्योंकि तुम अपने पेशे को लगातार बदनाम कर रहे हो लगातार बदनाम कर रहे हो और एक अतीक एहमत की मौत क्या हो जाती है दोस्तों उसके बाद जिस तरह का कचरा, जिस तरह का जूट तमाम news channel चाला रहे हैं मसलन सुदर्शन news में क्या कचरा चला था उसके मैं आपके सामने मिसाल पेश करना चाहता हूँ आपके screens पर अतीक के लंबे समय से जेल में बंद रहने से गुड़ू और शायस्ता की नजदीकियां बढ़ गई थी ये कचरा सुदर्शन news चला रहा है अब जाहर इसी बात है अगर इगटना हुई है तो आपको कुछ ख़बर चलानी है मगर आप गुड़ू मुसलिम जिसे गुड़ू बंबास भी कहते हैं और शायस्ता की रिष्टों के बारे में इस तरह का कचरा चलाया जा रहा है तमाम शालींता की हदों को पार किया जा रहा है गुड़ू मुसलिम और शायस्ता के बारे में अनावशनाब ख़बरे चलाना तो एक अलग बात है मगर गुड्डू मुसलिम को नजाने कितनी बार encounter में मार गिराया गया है पिछले 48 घंटों में सारी ख़बरें जूटी साबित हुए नजाने कितनी बार उसे गिरफ़तार किया जा चुका है सारी ख़बरें जूटी साबित हुए एक एक करके मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ आपकी स्क्रीन्स पर ये देखिए न्यूस 18 मुकेश अमबानी का न्यूस चैनल गुड्डू मुसलिम गिरफतार उत्तर प्रदेश में आज बड़ा होने वाला है यही न्यूस 18 ये खबर चला रहा था जिसमें उसने कहा था तेरा क्या होगा शायस्ता खून की भूग देखिए दोस्ते न्यूस चैनल में आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ अतिक एमत दुर्दान था वो एक अलग मुद्दा है माफिया था वो एक अलग मुद्दा है मगर इस तरह से कि तेरा क्या होगा शायस्ता आगे देखिए साब नासिक में गुड़ू मुसलिम गिरफतार जूटी खबर चला कौन रहा है जी न्यूस फिर देखिए चार धेर अगला नंबर किसका ये कौन चला रहा है साब ये चला रहा है न्यूस 18 न्यूस 18 दरसल मौजूदा दौर का सुदर्शन न्यूस बन गया है दोस्तों कहने को देश का सबसे धनी व्यक्ती मुकेश अंबानी ये न्यूस चैनल चला रहा है मगर खबरों के नाम पे जो जहर जो कचरा परुसा जाता है ना, इसकी कोई हद नहीं है, आगे देखिए, क्या राजिस्थान में होगा गुड्डू मुसलिम का इंकाउंटर, आगे देखिए, मारा गया अतीक का जिगरी गुड्डू मुसलिम, अजमेर में मिली लोकेशन गुड्डू मुसलिम का इंकाउंट यही नहीं दोस्तों निइज चैनल्स तो कबर के अंदर गुजगै हैं, जी हाँ कबर के अंदर गुजगै है, मजाग नहीं कर रहा ह duoyheen, ये देखिये. और जिस तरह से बुनियादी मुद्दों से लोगों का ध्यान भटकाया जा रहा है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। सत्यपाल मलिक ने जो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और देश की राष्ट्री सुरक्षा सलहकार के बारे में दावा किया। क्या मीडिया के सतर पर नाकामी को लेकर अगर सत्यपाल मलिक की आलोचना करते हुए भी मीडिया ने कारिकरम किये तब ही उसे मुखी खानी पड़ेगी। क्योंकि पुलवामा को लेकर जो इंटेलिजन्स फेलियर हुआ है ना उसको लेकर सुबूत जो है वो बेताहाशा है। इतना लूओं कालूओं और प्यारी-प्यारी पापा की परियों का इस्तमाल नहीं किया है। इसलिए इस खबर पर पूरी तरह से खामुशी है। और फिर ये मीडिया ये दावा करता है कि मुखतार अंसारी रात भर कर्वट लेता रहा। एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि आप बच्चन केश्टो मुकरजी नाई को सुना रहे होते हैं कि जेल के कोने कोने में हमारे जासूस फैले हुआ हैं हकीकत यह यह दोस्तों कि न्यूस चैनल्स अपना काम तो नहीं करेंगे मगर इस तरह की नौटंकी बदस्तूर जारी है एक बार फिर हाथ जोड़कर प्रातना इस तरह के कचरा मीडिया को देखना बंद कीजिए क्योंकि इससे आपका कोई फाइदा नहीं होने वाला है यह गोदी मीडिया हसी का पात्र है और उसके इलावा कुछ नहीं अब इसार शेर्मा को दीजिए जासत नवसकार स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता का समर्थन कीजिए सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी यह तीन विकल्प इन में से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये